हेलो दोस्तों, सो ये सुंदर सी ड्रेस किस किस को पसंद आई कमेंट करके ज़रूर बताना। और यहाँ पे मैं क्यों नाच रही हूँ, क्या हुआ, पागल हो गई क्या? नहीं नहीं <laughs> कल है मेरे लल्ला का बर्थडे, तो आज मैं बना रही हूँ अपने लल्ला के लिए एक नई ड्रेस। अभी दो दिन पहले मैंने लल्ला के लिए ड्रेस बनाई थी, मतलब जन्म सॉरी रक्षाबंधन पे मैंने लल्ला के लिए ड्रेस बनाई थी, लेकिन मैंने सोचा जन्माष्टमी आ रही है तो लल्ला के लिए एक नई ड्रेस तो बनती है ना। तो मैंने यहाँ पे जादू का पिटारा खोलते के साथ ही उसमें काफ़ी अच्छे अच्छे कलर के कपड़े निकाले। पहले मैंने ये कपड़ा निकाला, मैंने सोचा इसकी ड्रेस अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन बनने के बाद ये ड्रेस बहुत ही प्यारी लग रही थी। और मैंने लल्ला को ये कलर का कपड़ा पहनाया भी नहीं है कभी। और यहाँ पे मैंने तीन चार कलर की लेस मंगा ली थी। लेस मंगाने के बाद मैंने इसको इसमें अस्तर भी लगा दिया है। अस्तर लगाने के बाद हम इसको कर देंगे थोड़ा सा प्रेस। प्रेस करने के बाद हम इसको सीधा कर देंगे। वैसे तो ये सीधा ही है, लेकिन फिर भी हम इसको सीधा कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे हम बीच में लगा देंगे गोटा पट्टी। गोटा पट्टी लगने से ना ये जो ड्रेस है बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगी। अगर ऐसी ड्रेस आप मार्केट में लेने के लिए जाते हैं तो सौ डेढ़ सौ से कम की नहीं मिलती है। लेकिन ये ड्रेस जो है मैंने सिर्फ और सिर्फ मात्र पंद्रह रुपये में बना दी है। कपड़ा मेरे पास था और अस्तर भी मेरे पास पड़े रहते हैं टुकड़े वगैरह, तो बस मैंने पंद्रह रुपये की लेस मंगाई थी। पंद्रह रुपये की भी पूरी लेस नहीं लगी है इसमें। तो यहाँ पे बस ये देखिए मैंने इस तरीके से पट्टियाँ काट ली हैं लल्ला के ऊपर का। वैसे मैं एक दूसरी ड्रेस सनफ्लावर वाली बनाने वाली थी, लेकिन मैंने कहा नहीं यार उसमें बहुत टाइम लग जाएगा और मैं इस वीडियो को अभी ही शेयर करना चाहती थी, क्योंकि कोई अगर अपने लल्ला के लिए ड्रेस बनाना चाहता है तो फटाफट से बना लेता है। इसलिए मैं इस वीडियो की फटाफट से अभी ही एडिटिंग कर रही हूँ, ताकि आप में से कोई भी अपने लल्ला के लिए ड्रेस बनाना चाहता है तो इस वीडियो को देख के बना ले। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी और लल्ला की ड्रेस पसंद आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो हमने नीचे की जो घाघरा है वो तो बना ही लिया, ऊपर की हम चोली बना रहे हैं। सो ये देखिए देखने में कितनी सुंदर लग रही है और ये वाली लेस इस पर कुछ ज़्यादा ही अच्छी नहीं लग रही। पहले मैं सोच रही थी शायद अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन बनने के बाद तो ये ड्रेस इतनी हैवी लग रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे कि हम मार्केट से सौ दो सौ रुपये की खरीद के लाए हैं। और आप में से कई लोगों ने मुझसे बोला था कि दी आप लल्ला की ड्रेस कैसे बनाते हो, तो मैंने यहाँ पे सोचा कि ये वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, ताकि आप लोग भी अपने कान्हा जी के लिए जन्माष्टमी पे तरह तरह की ड्रेस बनाए, क्योंकि अभी लल्ला की छठी भी आने वाली है और इतनी सारी ड्रेस आप बाहर से खरीदेंगी तो दो सौ तीन सौ रुपये की ड्रेस हो ही जाती हैं। तो आप लोग घर में भी उनके लिए बहुत प्यारी प्यारी ड्रेस बना सकते हैं। तो आप लोगों को ये ड्रेस कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और पीछे मैंने इसमें आ, क्या कहते हैं उसको तनिया बांधनी है, जिस तरीके से हमारी फ्रॉक बनती है, तो ये।